आपका जन्म पाली जिले के अख्यराग सोंगरा की पुत्री क्रिवं महरा गुदै सिंग की भरानी जैवंट कमची कोग से रिक्रम सुब्रत 1597 में अथार नाओ मरी 1540 को पुद्ध गड़ देखे बानलेकार चित्ताण गड़ में गुजरा स्रां 1567 में अकबर ने जब चित्ताण गड़ राक्रमा किया तो मेवार के प्रमुक सतारों और सेना नायकों के आग्रह पर महरान उदै सिंग ने चित्ताण गड़ छोड़ दिया अपने देश, कुल, गौरब और मात्रिवहुमी की मर्यादा के लिए प्राण न्योचावर करने वाले युद्धाओं और ललनाओं से प्रताप ने नकेवल सीख ली बल्के ये घटना उनके जीवन का आधार बन गए परवरी 1570 को महरान उदै सिंग का देहांत हुआ प्रताप की जेश्टता और योग्यता को ध्यान में रखते हुए सर्दारों ने उनको राजगदी पर आसीन किया भूली के दिन उनका गोगंदा में राज तिलक हुआ उस समय तक लगभद सभी गाजाओं ने अकबर की अधीन का स्विकार कर ली थी एक मात्र महरान प्रताप ने अपना मस्तक अकबर के आगे नहीं जुकाया प्रताप मुगलों से लोहा लेने की तयारी में जी जान से जुट गये 18 जूम 1576 की सुबह हल्दी घाटी और खमनोर के मध एक मैदान में एतिहासिक युद्ध हुआ महरान प्रताप की सेना गोगंदा से हल्दी घाटी पहुची जबके सेनापती मान सिंग के नित्रित्व में मुगल सेना ने हल्दी घाटी के ठीक नीचे मैदान में अपना मोचा जमाया मुगल सेना के हरावल दस्ते द्वारा घाटी में घुस बैट करने के प्रयास की प्रतिक्रिया स्वरूप महाराणा प्रधाद की सेना मगोण पर Kathryn प्रधाद के हरावन सैन्ह दलों का नित्रत्वर पठान हाकिम हासू कर रहे थे भीकोराना जो राना पूंजा के नाम से भी जाने जाते हैं उनके नित्रकों में भील आधिवासी में गोरिला पर्द्धी से योग करते हुए मुझनों के पच्छके फुरादे। देखते ही देखते शही सेना में खलबली मच गई रख तलाई प्रोयों के टापों आत्मा की चंगारों और कलबारों की जंकारों से गुझ जुटी। युद्ध का घटना क्रम अचानक उस समय बदल गया जब प्रताप ने अपने खुड़े चेतक को एर लगा कर मान सिंग के हाथी पर चड़ा दिया और उस सर्भाले से भरबूर वाँ गया। जमान सिंग हादे में दुबग गया। हाथी से उतरते समय चेतक की एक टांक कट गई। इस थिती को भाग कर महराना प्रताप के हमशकल सेनापती जालामान ने महराना प्रताप से आग्या लेकर उनका राजवुकुट धारन किया। मुगल सेना जालामान को महराना प्रताप समझ कर पूपर पूपड़ी और जालामान शहीद हो गए। उधर चेतक ने अपने स्वामी को पाँच किलोमेटर तक टीन टांगों पर भी लेकर एक बरसाती नाने को पार किया। उसके बश्चान उसके प्राण पखेरू उड़ गए। इस युद्ध से महराना प्रताप के मन पर गैरा प्रभाव पड़ा। परिनाम स्वरू उन्होंने मुगलों पर विजय प्राप्त करने तक राजसी ठाट बाट छोडने और पत्तों पर भूजन करने का प्रण लिया। जिसे उन्होंने जीवन भर निभाया। महराना प्रताप ने अपना सैन्मेबल बढ़ा कर सर्वप्रथम अरावली परवत की घाटियों में बसे दिलेर पर चड़ाई कर विजय प्राप्त की। इसके बाद कुम्भल गड़ पर भी विजय प्राप्त की। सिर्फ चित दोड़कर को छोड़कर साने मेवान को अपने अधीन करिया। कालांतर में महराना ने चावंड में अपनी राजधानी स्थापित की। इस जन्वरी 1597 को राणा प्रताप ने मात्र सक्तावन बर्ष की आयू में इस संसान से प्रयान किया। हल्दी घाटी का युद्ध एक सांप्रदाइक युद्ध नामोकर आत्मसम्मान मात्र भून की स्खतंत्रता मस्वाधींता का संधरश था। इसका प्रमान ये है कि जहां पर अक्बर की सेना के सेना पती जैपुर के राजा मानसिंग थे। वहीं पर महराना प्रताप की सेना के सेना पती काबुल के हाकिम खांसूड थे। महराना प्रताप स्वतंत्रता की वेदी पर एक ऐसा अंगारा था। जो आत्मसम्मान वदेश गौरव के लिए दिन रात जलता रहा। भदगता रहा। और अंक में बुझकर भी उसने देश में ऐसा लौभ भर दिया। जिसकी प्रखर किरणों ने भारत माता को गुलामी की जंजीरों से मुक्त कराने के लिए सदा प्रिंदित।